दोस्तों, HIMGUARD ro scale में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे एक यूट्यूबर व्यूअर्स ने हमसे एक क्वेश्चन किया कि सर हमें ये बता दें प्लीज़ कि जो PREFILTER हम यूज़ करते हैं क्या वो सिर्फ सेडिमेंट इनलाइन के लिए ही यूज़ किया जाता है, किसी और पर्पस के लिए भी यूज़ किया जाता है, और इसके साइज़ कितने होते हैं, कितने टाइप का होता है। दोस्तों एक ही क्वेश्चन में उनके कई क्वेश्चन थे, तो स्टेप बाय स्टेप शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और WATER FILTER के रिलेटेड आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें पूछ सकते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि वो आंसर भी आपको मिल पाए WATER FILTER के रिलेटेड जो आपके मन में क्वेश्चन आने वाले फ्यूचर में हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों जो PREFILTER हम आरओ सिस्टम में यूज़ करते हैं उसमें जो हम स्पन फिल्टर डालते हैं या एमएलटी डालते हैं, थ्रेड टाइप फिल्टर डालते हैं, वो अलग-अलग टाइप के होते हैं। जैसे ये फुली ओपेक है, ओपेक का मतलब इसके अंदर कितनी डस्ट जमा हो चुकी है उसके बारे में हमें पता नहीं चलता। सेकंड है सेमी ट्रांसपेरेंट, जिसमें कुछ हद तक हमें महीने या दो महीने में जो इसके अंदर डस्ट जमा होती है स्पन फिल्टर के आउटर साइड वो हमें पता चल जाता है। और उसके अलावा तीसरे नंबर पे या इसकी बजाय हम सीधा ट्रांसपेरेंट पे आते हैं तो तीसरी जो किस्म है इसकी वो ट्रांसपेरेंट है। तो तीन तरह के PREFILTER आते हैं। अगर इसकी स्ट्रक्चर वाइज देखेंगे कि कुछ फुली ट्रांसपेरेंट है जैसे कि ये है, कुछ सेमी ट्रांसपेरेंट है और कुछ बिल्कुल ही जिनके अंदर फिल्टर दिखता नहीं है। और इसी तरह से ब्लू कलर में भी आते हैं जिनकी इनपुट पे हम थ्री बाई एट साइज़ की एल्बो लगाते हैं और इसी तरह से थ्री बाई एट साइज़ की पुश फिट एल्बो भी लगती है। ये बिल्कुल वाइट फ्रेश बॉडी में आता है। नॉर्मल दोस्तों PREFILTER यूज़ होते हैं उसमें हम वन बाई फोर साइज़ की थ्रेड एल्बो लगाते हैं। इनका स्टैंडर्ड साइज़ बारह इंच होता है और जो इसके अंदर हम स्पन अलग-अलग तरह के डालते हैं उनका साइज़ दस इंच होता है। इससे नेक्स्ट आता है बीस इंच का PREFILTER जो पचास लीटर के आरओ में यूज़ होता है और इसमें भी बीस इंच का अलग-अलग साइज़ का PREFILTER हम स्पन फिल्टर डालते हैं। जहां भी कमर्शियल पर्पस के लिए हम आरओ सिस्टम डिज़ाइन करते हैं दोस्तों, वहां हम बीस इंच का PREFILTER यूज़ करते हैं।
और अगर हमने टंकी से पहले लगाना हो और पूरे घर का जो पानी स्टोर हो रहा है टंकी में, उसमें से डस्ट पार्टिकल निकालने होते हैं, तो इसमें हमने मेन लाइन जंबो फ़िल्टर लगाते हैं, जिसमें फर्दर दो तरह के फ़िल्टर आते हैं जो इनके अंदर डालते हैं, एक बैग टाइप और दूसरा पीपी स्पन। इस पर मैंने अलग अलग से बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई है, आप सर्च कर सकते हैं HIMGUARD ro scale लिखकर जंबो फ़िल्टर, या फिर 50 लीटर का आरओ, 25 लीटर का आरओ, या फिर सिंपल आप पीपी स्पन करके लिख सकते हैं, PREFILTER करके लिख सकते हैं। तो इनका अलग अलग यूज़ है। अब उनका फाइनल क्वेश्चन था कि क्या हम सिर्फ इसमें PREFILTER में जो स्पन फ़िल्टर ही डालते हैं या इसके अलावा कोई और फ़िल्टर भी आते हैं। बिल्कुल दोस्तों, कुछ फाइव स्टेज फ़िल्टर बनते हैं जिसमें तीनों एक तरह के ही हम या अलग अलग तरह के PREFILTER एक यूवी प्योरीफायर में लगाते हैं। उनमें सबसे पहले हम जो एक नंबर पे स्पन फ़िल्टर डालते हैं, वो एंटीबैक्टीरियल spun filter भी हो सकता है और सिंपल भी हो सकता है, थ्रेड टाइप भी हो सकता है और एमएलटी भी हो सकता है। इससे नेक्स्ट जो हम यूज़ करते हैं उसमें हम सीटीओ या गैक डालते हैं। दोस्तों, जो हम फाइव स्टेज फ़िल्टर बनाते हैं उसमें हम स्पन फ़िल्टर के अलावा कार्बन ब्लॉक या फिर गैक फ़िल्टर भी यूज़ करते हैं। अब लेटेस्ट जो हमने मेन लाइन एक नया फ़िल्टर मंगवाया है जिसमें हम यूएफ फ़िल्टर डालते हैं, वॉशेबल इसे PREFILTER कहते हैं विद यूएफ टेक्नोलॉजी। इसका मेन बेनिफिट है कि इसके अंदर जो यूएफ लगी हुई है वो सेडिमेंट को भी रिमूव करती है, साल्ट को भी रिमूव करती है और इसके साथ साथ बैक्टीरिया को भी रिमूव करती है। ये बिना बिजली के काम करती है। इस पर हमने अलग से वीडियो बनाई हुई है। तो आज का जो मेन टॉपिक था उस पर मैं एक बार आपको ब्रीफ फिर बता देता हूँ कि स्पन फ़िल्टर अलग अलग तरह के आते हैं, जो 10 इंच में है, इसके अलावा 20 इंच का आता है और फिर मेन लाइन जंबो फ़िल्टर आता है। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ नई जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए HIMGUARD RO scale, notification bell जरूर प्रेस करें। Thank you.